Hello powerful soul, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने पिक अ कार्ड रीडिंग के साथ आई हूँ और ये भी जो मैंने निकाले हैं कार्ड्स, ये भी शफल करके निकाले हैं। तो मुझे पता है ये दोनों कार्ड्स बहुत अच्छे हैं, अचानक से ये कार्ड थोड़ा सा डिप्रेसिव आ गया, बट मैं सच बताऊँ ये शफल करके निकाले और अगर आप ऐसा फील कर रहे हो ना तो आपके मैसेजेस इसमें ज़रूर होंगे। तो इसका मतलब इस फाइल से डरना या घबराना नहीं है, ठीक है। हमें बस आपके मैसेज लेने हैं। और अगर कुछ कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि मैम मंथ डालिए, डेट डालिए, कभी-कभी आपको खुद को चैलेंज करना चाहिए, अपने इंट्यूशंस को चैलेंज करना चाहिए, ठीक है। ऐसे हमेशा मैं आपको मंथ डेट अगर ये दे दूँगी और आप इससे पता लगाओगे तो आपके लिए तो बहुत आसान हो जाएगा कि ये ऐसा ऐसा है। बट अगर आप अपने इंट्यूशंस का यूज़ करोगे तो मे बी शायद जो हम लोग मेडिटेशन नहीं करते, समय नहीं मिलता, लेकिन आप अपने इंट्यूशंस का सुनकर कहीं ना कहीं आपको पता चलेगा कि इंट्यूशंस की कैसे सुननी है, ठीक है। कौन है जो हमारे अंदर से बोलता है कि नहीं इसी में होंगे हमारे मैसेज, ठीक। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। यहाँ Pile 1 है, ठीक है, मैरिज का कार्ड है यहाँ पर। Pile 2 है unexpected income and pile 3 है डिस्पेयर। मैं इतना ही बताऊंगी कि यहाँ पर ये जो तीन पाइल है मैंने शफल करके निकाली है, ठीक है। फिर से यही बात बोलूँगी, आप वीडियो पॉज कर लो, अपना इंट्यूशन यूज़ कर लो और अपनी एक पाइल चूज़ कर लो, ठीक है। Time Stamp मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और Pile 1 के साथ शुरू करते हैं। हम देखेंगे कि आपके लिए भी क्या जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्या सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। हेलो Pile 1, जिन्होंने मैरिज का कार्ड चूज़ किया है, चलिए आइए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस है। फिलहाल जिन लोगों ने कार्ड चुना है तो बहुत जल्द उनकी शादी तय हो सकती है। शादीशुदा है तो let's see क्या मैसेज है आपके लिए आने वाले हैं, ठीक है। और अगर सिंगल है तो मैंने बोला ही शादी तय हो सकती है, ठीक है। और अगर रिलेशनशिप में है और देख रहे थे मैरिज के लिए कि हमारी मैरिज हो जाए तो बहुत चांसेस यहाँ बनते हुए दिख सकते हैं। फिलहाल आपके लिए यहाँ मैरिज आया है, बट यहाँ पे एक पार्टनरशिप है, एक कपल की भी बात कही गई है। अगर आप लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में है तो ये मैसेज भी आपके लिए है, ठीक है। आप अपने पार्टनर के साथ हो तो भी। आइए देखते हैं क्या मैसेज है आपके लिए। हम्म, तो यहाँ पे कुछ कार्ड्स हैं आपके लिए जो पहले ही निकाल दिए गए हैं। Let's see आपके लिए क्या मैसेजेस है। पहला कार्ड आपके लिए देखते हैं क्या है। Love, I am wonderful, I receive and give love today and always. यहाँ पे ऐसा कह रहा है कि कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, ठीक है, कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, वो जो प्यार है ना आपके अंदर का, वो किसी के लिए हो या खुद के लिए हो, ये प्यार कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ये प्यार मुझे देना ही देना है, ठीक है, और मैं लेके भी रहूँगी। दूसरा, मुझे यहाँ पे एक लव से जो मैसेज मिल रहा है, सबसे पहले सेल्फ लव करना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप किसी भी रिश्ते में हो, चाहे वो कोई भी रिश्ता हो, सेल्फ लव नहीं मतलब करना भूलना ही नहीं है एकदम से कि नहीं सेल्फ लव तो करना ही करना है, ठीक है। I am wonderful, ये आपको पता होना चाहिए आप क्या हो। And I receive and give love today and always, ठीक है। मैं रिसीव भी करूँगी और रिसीव कैसे करेंगे, ठीक है। जब हमारे अंदर प्यार होगा, हम आपस में सब में प्यार बांटेंगे तो वो प्यार हम दूसरों से भी मिलेगा। तो पहले यहाँ पे इम्पोर्टेंट है आपका प्यार। आपका प्यार आपसे सबसे पहले खुद से होना चाहिए, फिर आपके आसपास जो लोग हैं उन सबसे, फिर वो प्यार आप खुद भी रिसीव करोगे जो दूसरों से आपको मिलेगा। लेकिन इस चक्कर में, दूसरों से लेने के चक्कर में मत रहना कभी। खुद को देना बहुत ज़रूरी है, खुद का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। हमेशा सब आपका ध्यान नहीं रख सकते, ठीक है। आपको अपना ध्यान खुद रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो चाहे आप ऑलरेडी रिलेशनशिप पे हो, सिंगल हो या जो भी हो, और नई शुरुआत ही क्यों ना करने जा रहे हो, इतना ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपके लिए खुद को प्यार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। लव आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला है। सिंगल है तो आपके लाइफ में एक लव आने वाला है, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट कार्ड आपका क्या है। Embracing, I embrace and love all of my life. मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि किसी को कहा जा रहा है, यहाँ पे दो तरीके से मैसेज है। पहले तो यहाँ दिख रहा है कि uh, आपको खुद से प्यार और खुद की ज़िंदगी से प्यार करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। खुद से प्यार और खुद की खुद की ज़िंदगी से प्यार करना, ये सब सबसे ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। पहले अगर आप किसी पार्टनर को अपने लाइफ में अट्रैक्ट करना चाहते हो तो ये भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको खुद से प्यार होना चाहिए, खुद की ज़िंदगी से प्यार होना चाहिए। और जब आप खुद से प्यार करोगे, खुद की ज़िंदगी से प्यार करोगे, तो कोई पार्टनर आएगा आपकी ज़िंदगी में, वो क्यों नहीं अट्रैक्ट होगा? जब कोई देख रहा है वो हंस खेल रहा है, वो इंसान अपने ज़िंदगी से इतना खुश है, जो कि आज की दुनिया में लोग अपनी ज़िंदगी से परेशान हैं, निराश हैं, तो क्यों नहीं वो अट्रैक्ट होगा आपकी तरफ, राइट? पहली पॉइंट। उसके बाद अगर आप दोनों साथ में भी हो, अब आप दिए ही जा रहे हो, दिए ही जा रहे हो किसी रिश्ते में, ठीक है, एक बार को आप अनहैप्पी हो जाओगे अपने अपने आप से, अपने इस रिश्ते से, क्योंकि आप खुश नहीं हो उसमें, आप बस दे रहे हो, दे रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे तब भी चीज़ें गलत हो जाएंगी। सेल्फ लव ज़रूरी है। और अब यहाँ पे ये भी बात मैं कहूँगी कि आप किसी से ले रहे हो, ले रहे हो, एक बार को इंसान थक जाएगा, हार जाएगा, फिर वो बंद कर देगा अपना प्यार देना, फिर क्या करोगे? फिर क्या करोगे? डिप्रेस हो जाओगे आप कि पहले तो वो मेरी इतनी केयर करता था, अब क्यों नहीं कर रहा, या अब क्यों नहीं कर रही। इस वजह से खुद को प्यार करना, खुद की लाइफ से प्यार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो कुछ भी हो, ठीक है। आइए देखते हैं next card, light. My light radiate through my life and the world around me. जो आपके कार्ड आए लव एम्ब्रेसिंग लाइट, पहले तो मुझे मैं देख पा रही हूँ कि पहले अपने लाइफ में ना जो पॉजिटिविटी है उसको देखना शुरू करो। आपके लिए मैसेज है, आपकी लाइफ में जो भी पॉजिटिविटी है उसे देखना शुरू करें, ठीक है।
अपने लाइफ को गले लगाओ, अपने आप को गले लगाओ, अपने आप से प्यार करो, पहले ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अपने लाइफ की में जो पॉजिटिव चीज़ें हुई है ना, उनके लिए ग्रैटिट्यूड शो करना शुरू करो। और मैं ये देख रही हूँ, अगर आपके अंदर ये है, अब आपने प्यार करना खुद से शुरू कर दिया है, खुद को गले लगाना, खुद की लाइफ से भी प्यार करना शुरू कर दिया, तो वो जो रोशनी ना, वो जो रोशनी कहीं आपको दिख नहीं रही थी अपनी ज़िंदगी में, वो रोशनी आपको दिखने लग जाएगी। वो रास्ता जो नहीं मिल रहा था, वो जो अंधकार से भर गया था, वो रास्ता आपको दिखने लग जाएगा। और ये सच है, एक बार शुरू करके देखो ये चीज़, ठीक है। केयरिंग कनेक्शन आपके लिए कार्ड ही आ गया यहाँ केयरिंग कनेक्शन का, और मैरिज है। तो जिन लोगों की यहाँ शादी होगी, मैं देख पा रही हूँ कि आपके लिए बहुत ही अच्छा कनेक्शन आने वाला है, ठीक है। शादी के लिए भी मैं देख रही हूँ कि मैरिज, केयरिंग कनेक्शन, अगर आप लोग कपल थे, समय कुछ समय से दूर दूर चल रहे थे, ठीक है, आप लोग का रिश्ता बहुत अच्छा नहीं चला था, चाहे आप मैरिज में हो, चाहे आप अभी मैरिज नहीं हुई है पर उससे पहले ही आप लोग कपल हो, तो भी मैं देख पा रही हूँ कि आपका रिश्ता अच्छा हो जाएगा, पास आ जाओगे काफ़ी, ठीक है। आइए देखते हैं first chakra archangel Michael, security and safety के चक्कर में अगर मैं यहाँ पे यही बात कहूँगी, किसी भी चीज़ के लिए किसी पे डिपेंड होना ज़रूरी नहीं है। अगर अगर आपके मन में लव है ना, तो वो ईगो रहेगा ही नहीं, ठीक है। ये हाँ, फर्स्ट चक्रा भी ईगो को रिप्रेजेंट करता है। मैं इतना कहूँगी, अगर आपके आपके अंदर प्यार है तो ईगो कभी नहीं रहेगा, ठीक है। इसीलिए कह रही हूँ प्यार करो और सबसे पहले खुद से करो। खुद से प्यार करोगे सुखी रहोगे, और सुखी रहोगे तो आसपास को वालों को भी सुखी रखोगे और वो भी आपको खुश रखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले खुद को खुश रखना है, खुद से प्यार करना है, ये बहुत ज़रूरी है। मत डिपेंड रहो बाहर की दुनिया में वालों से कि वो आपको आके प्यार करेंगे, सपोर्ट करेंगे। आपके लिए, आपको खुद अपने लिए खड़े होना है, ठीक है। आइए देखते हैं यहाँ पे न्यू लाइफ। हो सकता है आप में से काफ़ी लोग की एक न्यू लाइफ शुरू होने वाली है, चूँकि मैरिज की बात भी कही है, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए नया रिश्ता शुरू हो रहा है, कुछ लोग अपने अंदर ही बदलाव कर रहे हैं, और शायद जब आप ये चीज़ें एक्सेप्ट करोगे ना अपने लाइफ में, एक न्यू लाइफ आपकी शुरू होगी, ठीक है। एक न्यू लाइफ आपकी शुरू होगी, एक बिगनिंग में देख रही हूँ, फर्स्ट चक्रा में भी ये पहला ही चक्रा है, और मैं आपके लिए एक बिगनिंग, एक शुरुआत देख रही हूँ किसी चीज़ की, एक एक शुरुआत हो रही है जो आपके अंदर हो रही है, और ये शायद इन्हीं वजह से है। आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है, मैरिज की वजह से एक न्यू चैप्टर शुरू हो रहा है, एक न्यू लाइफ शुरू हो रही है। मैं इतना कहूँगी, चाहे आप नए रिलेशनशिप में आ रहे हो या मैरिज हो रही है या जो भी है आपके लाइफ में, ये तीन बात आप हमेशा ध्यान रखना, तो आपका मैरिज भी, आपका रिलेशन भी बढ़िया चलेगा। बस थोड़ा सा इन चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत है कि सेल्फ लव कभी भी नहीं छोड़ना है, अपने आप से प्यार करना है, अपनी ज़रूरतों का ध्यान देना है। माना कि आप लोग कभी मैरिज करके जब दूसरे घर में जाते हैं तो आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है और दूसरों का भी ध्यान रखना पड़ता है, बट खुद की खुद की जो चाहते हैं उसको नहीं ख़त्म करना, उसको नहीं मारना है, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है।
मिल्क एंड हनी, आपके लाइफ में अबंडेंस आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप मैरिज करने वाले तो बहुत ही अच्छी फैमिली में मैं देखूँगी आप जाओगे, ठीक है। और ये भी मैं देख पा रही हूँ कि आप अपने लाइफ में जो चीज़ें अभी तक नहीं थी वो संतुष्टि, वो वो चीज़ें देखो, अगर आप लव और एम्ब्रेसिंग एंड लाइट की तरफ हो ना तो आपकी लाइफ में जो भी है ना आप उससे बहुत खुश होगे, उसके लिए शुक्रिया कहोगे, और जो नहीं है वो अब आप अपने लाइफ में अट्रैक्ट करोगे, मतलब जो चाहते हो अपने लाइफ में वो चीज़ें भी अट्रैक्ट करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें भी मुझे दिख रही। दूसरा ये भी दिख रहा है कि आपके लाइफ में अबंडेंस आ रही है, मतलब सेटिस्फैक्शन अपने लाइफ से, मेरे पास सब कुछ है, ठीक है, किसी चीज़ की कमी आपको महसूस नहीं होगी और ईश्वर आपको दे रहा है यहाँ पर। ये भी कोई ना कोई new life and milk and honey, तो आपकी लाइफ में अबंडेंस अट्रैक्ट हो रही है, ठीक है। शायद जो चीज़ अभी तक आपको नहीं मिली थी अब वो आपकी ज़िंदगी में आ रही है। और सबसे पहला लेसन है लव, एम्ब्रेसिंग एंड लाइट आपके लाइफ का। ये चीज़ें मत भूलना, अपने लाइफ को, अपनी लाइफ आपकी बहुत प्यारी है, एक ही ज़िंदगी है भाई, गले लगाओ उसको, ठीक है, बहुत ज़रूरी है, उसको संभाल के रखो। कुछ लोग अपनी लाइफ ख़त्म कर लेते हैं क्योंकि वो कुछ चीज़ें हैं अपनी लाइफ में सह नहीं पाते, ठीक है, और वो भी क्रिटिसिज्म हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। कभी कभी खुद को ही क्रिटिसाइज़ करते हैं कि मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा अच्छा नहीं हूँ, ये वो वगैरह वगैरह। नहीं करना है, अपने आप को प्यारे वर्ड्स बोलने हैं। आप लव हो, आप प्यार हो, ठीक है, आप प्यार हो, आप प्यार हो, ठीक है। और अपनी लाइफ को भी गले लगाना है, एक ही तो लाइफ है यार, ठीक है ना, उसको भी गले लगाना है, प्यार से रखना है, उसको जीना है, ठीक है। प्रॉब्लम सबकी लाइफ में आ रही है, ये मत सोचो कि सिर्फ मेरी लाइफ ही ऐसी हेल बनी हुई है, नहीं, सबकी लाइफ है, <laughs> सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ वो देख रहे हैं। बट ये प्यार, ये एम्ब्रेस एंड लाइट आपकी जो लाइफ में जो डिफ़िकल्टीज आ रही है ना उसे कम कर देगी। आइए देखते हैं। डिस्कंटेंट एंड बोर्डन, हो सकता है कभी आप बहुत बोर हो जाएं लाइफ में, कुछ आपको अच्छा ना लगे, ठीक है, और शायद तभी ये आता है कि लाइफ बोरिंग है, लाइफ अच्छी नहीं है, लाइफ ये है, लाइफ वो है। मैं इतना बता दूँ, लाइफ बहुत ही अच्छी है, ठीक है, लाइफ बहुत ही अच्छी है। आप सोल बन के इस दुनिया में आए हो और जो भी लोग रिश्ते में हैं आपके आसपास, वो आपके लिए यहाँ पे कुछ कर्मास हैं इसलिए जुड़े हुए हैं पहले पास्ट के। दूसरा, वो आपको यहाँ हम एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, आगे बढ़ने में, ठीक है। अ, अगर वो आपको तकलीफ़ भी दे रहे हैं ना तो भी वो आपको तराश रहे हैं, ठीक है, इसलिए है वो यहाँ पर। आप कहो ना क्यों है ये पर्सन मेरे लाइफ में, <laughs> क्योंकि वो आपको तराशने तराश ही रहा है एक तरीके से, ठीक है। अगर पेन भी दे रहा है तो वो आपको तराश रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है, निखा निखार रहा है। लेकिन यही चीज़ है ना कि अगर आप उसको लेके डिप्रेस होगे तो फिर आप गलत जगह जा रहे हो, लेकिन अगर आप उस पर निखर के बाहर आ रहे हो तो आप जो वो मकसद था वो पूरा हो जाएगा, जो क्यों आप उनसे मिले, और वो मकसद पूरा नहीं होगा तो अगेन जो नेक्स्ट लाइफ होगी आप उसमें फिर उनसे मिलोगे, क्योंकि वो चीज़ पूरी होनी बहुत ज़रूरी है जो अधूरी रह गई है, ठीक है। तो आपको निखारना ही है, आपको लेसन देना ही है, वो मिलेंगे ही लेसन, वो लेसन मिलेंगे ही। लाइफ का तो काम ही है लेसन देना, अगर नहीं देगी तो यही हो जाएगा, स्पाइसी लाइफ का ख़त्म हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा कुछ है ही नहीं ज़िंदगी में, कुछ बचा ही नहीं, ठीक है। अप डाउन्स ज़रूरी होते हैं लाइफ में, ठीक है। बैलेंस, देखा मैं ये कह रही हूँ अप डाउन ज़रूरी होते हैं लाइफ में, ये अप और ये डाउन बैलेंस करता है, समझ में आया? तो ये ज़रूरी है और ये आपको बताएगा, ये जो ये ये पता है, ये आपकी जो है ना वैंस है यहाँ पर, पेंटिकल है, कप है, सोर्ड है, ये ये आपके एक्सपीरियंस है और ये आपके एक्सपीरियंस है ना, यही आपके हथियार बनेंगे, ठीक है। यही आपके हथियार बनेंगे आगे जाके। जो भी आप सीख रहे हो ना अभी अपने लाइफ से ले रहे हो, ये आपके हथियार बनेंगे आपको आगे की सिचुएशन को फेस करने के लिए लाइफ में, ठीक है। तो ये जो भी आपको एक्सपीरियंस मिल रहा है लेते जाओ, लेते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। पर प्यार करना मत भूलना खुद को और लाइफ को गले लगाओ। ये लाइफ है ना बहुत ही अच्छी है, इसके लिए रोज़ थैंकफुल रहो। जो हमको दी है लाइफ उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत लोग तो वक्त से पहले चले जाते हैं, कहते हैं ना उनको तो ये लगता है कि मैं बहुत कुछ करना चाहता था लेकिन मैं चला गया, लेकिन कहते हैं सबका वक्त होता है, पर उनको ऐसा लगता है कि मैं बहुत जल्दी चला गया, काश मैं अगर होता इस ज़िंदगी में तो मैं ये भी करता, ये भी करता। आपके पास है ज़िंदगी, अपने अरमानों को पूरा करो, हो सकता है धीरे धीरे हो पर पूरे करने की कोशिश तो करो, ठीक है। एक ही लाइफ है। आइए, सिडक्शन, डिटैचमेंट, अडेप्टेबिलिटी। मैं इतना कहूँगी आपको, पहले तो सिडक्शन की बात करूँगी। सिडक्शन को हमेशा हम लोग गलत तरीके से लेते हैं, कभी-कभी नेगेटिव तरीके से लेते हैं, बट मैं इतना कहूँगी सिडक्शन, मैं यहाँ पे आप फ्लावर एंड हार्ट भी देख रहे हो तो ये शो कर रहा है लव को। दूसरा यहाँ पे ये है कि आप दूसरों की नीड को समझ जाते हो कि सामने वाला चाहता क्या है। इसका मतलब ये है, इसको इसको हम हमेशा गलत तरीके से लेते हैं सिडक्शन सिडक्शन, बट मैं इतना कहूँगी कि आप यहाँ पे सामने वाले की ज़रूरत को जब आप समझते हैं कि वो चाहता क्या है वो इंसान, एक अंडरस्टैंडिंग, जब आप कभी-कभी बिना बोले सामने वाले के उसकी बातें कभी-कभी समझ जाते हो ना कि वो क्या चाह रहा है, वो क्या चाहता है इस समय पर, ठीक है, वो क्या जानना चाहता है या फिर उसको क्या ज़रूरत है, अभी किस चीज़ की ज़रूरत है, ये अब आप जान लेते हो, ठीक है। ये कार्ड का वो मीनिंग है, ये इस कार्ड का लव लव एंगल से आप देखो इसको, इसको दूसरी तरफ से मत देखो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यही कहूँगी कि ये, ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरत है इस तरह की चीज़ें, और ये तब होगा जब आपके अंदर प्यार होगा, सामने वाले के लिए होगा ना, वो आप झट समझ जाओगे कि उसको क्या चाहिए, ठीक है। ये होना बहुत ज़रूरी, सिडक्शन वैसा सिडक्शन नहीं, सिडक्शन ऐसा। अब जैसे यहाँ इंटीमेसी की भी बात की जाती है तो हमेशा लोग इंटीमेसी को गलत तरीके से देखते हैं। वह इंटीमेसी मतलब क्या, आप खुल के उनसे हर एक चीज़ के बारे में अपनी बात कर पाते हो, ये है इंटीमेसी। आपका रिश्ता, आपका बॉन्ड इतना अच्छा है कि आप खुल के एक दूसरे से वो सारी बातें कर पाते हो जो जो नहीं कर पाते सब लोग। हो सकता है बहुत ऐसे कपल है कि जो नहीं कर पाते आपस में बातें, पर बहुत मुश्किल से ऐसे लोग मिलते हैं जिनसे आप खुल के, चाहे वो कपल ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई भी हो, जिनसे आप खुल के छोटी-छोटी बातें आप डिस्कस कर लेते हो, वो वो अलग तरह की इंटीमेसी है, ठीक है।
यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि डिटैचमेंट का कार्ड आया है। कभी-कभी हम लोग कुछ ज़्यादा ही इमोशनल फील करने लगते हैं। आप बहुत इंटेलिजेंट हो, दिमाग सबके पास है, बट इमोशंस कभी-कभी हावी हो जाते हैं और वो हमें गलत डिसीजन लेने पे मजबूर कर देते हैं, ठीक है। पहले चीज़ों से थोड़ा डिटैच हो, डिटैच जब भी डिसीजन लेना हो लाइफ में, नहीं समझ में आ रहा हो, चीज़ों से डिटैच हो और उसके बाद सोचो, आपको क्लैरिटी मिलेगी। पीछे का सीन वो नहीं देख पा रहा क्या है, क्योंकि वो आगे देख रहा हो। और यहाँ पे जो पानी है ये उसकी इमोशंस हैं, ठीक है। इमोशंस के चलते वो जो उसके पास दिमाग है जो ईश्वर ने दे रखा है, ठीक है, सबको दे रखा है, तो वो क्या होता है, वो इमोशंस ढक लेते हैं, चादर, वो चादर इमोशंस की ढक लेती है। तो जब डिसीजन लो, ठीक है, डिटैच होके लो, सोच समझ के लॉजिकल वे में लो कि क्या मेरे लिए ज़रूरी। कभी-कभी इमोशंस हमें गलत डिसीजन लेने पे मजबूर कर देते हैं, हमारे इमोशंस, ठीक है। दूसरा, यहाँ पे अब वही है ना, प्यार सब प्यार रखो अपने मन में, खुद से सबसे पहले करो, सबसे ज़रूरी है खुद से करना, ठीक है। दूसरा, इस तरह का प्यार होना चाहिए कि आप दूसरों की नीड, नीड जो है, कभी-कभी बोल के बहुत अच्छी बात है, आप मतलब समझ लो, बिना बोले भी समझ ले तो वो तो उससे भी बहुत क्या ही बात, बात है कि आप बिना बोले लोगों की ज़रूरत समझ रहे हो अपने आसपास वालों से, मतलब वो प्यार है, वो कनेक्शन, वो बॉन्ड ही है आपका, तब आप ऐसा कर पाते हो ना। यहाँ पे है अडेप्टेबिलिटी, मैं देख रही हूँ, अम, फ्लेक्सिबल, आपसे कहा जा रहा है फ्लेक्सिबल बनने के लिए लाइफ में, ठीक है, कि आप चीज़ों से, वही है डिटैचमेंट, फ्लेक्सिबल, ठीक है, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा ना चीज़ों से हटना, डिटैच हो, ठीक है, और थोड़ा लाइफ में ना फ्लेक्सिबल हो, क्योंकि चीज़ें आएंगी और ज़रूरी नहीं है हमेशा आपके हिसाब से हो। बहुत सारी ऐसी ज़िंदगी में होती चीज़ें जो हमारे, हमारे हिसाब से नहीं होती हैं, हम बट हमें फेस करनी पड़ती है, ठीक है, तो उसमें उतरना पड़ता है। वैसा पानी बनो जो हर चीज़ में, हर बर्तन में जाए तो उसका आकार ले ले, वैसा कुछ कि आपको कोई भी सिचुएशन में डाला जाए तो आप उसमें ढलो। ये नहीं कि मुझसे नहीं हो पाएगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, वो थोड़ा सा रहता है। बट मैं आपको ये बता दूँ, बट आपके अंदर ये, ये चीज़ भी मैं देख पा रही हूँ कि जिससे आपको अच्छी चीज़ मिले ना, कि ये पर्सन के अंदर ये कितना अच्छा है, ये पर्सन के अंदर ये गुण है, उसको ले लो, उसको तुम ले लो, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए कि जो अच्छा लग रहा है ना कि इस पर्सन के अंदर ये अच्छी क्वालिटी, जलना नहीं है कि उसके अंदर ये, तारीफ़ करो अच्छी बात है, लेकिन उससे सीख लो कि वो कितना अच्छे से करता है, उसको ले लो, उस चीज़ को ले लो, उस तुरंत सीख लो उसको। अगर आपको लग रहा है कि ये एक अच्छी आदत है और इसे करने में मेरे लाइफ में भी बदलाव आएगा, तो उसको ले लो, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये थे आपके messages pile one. I hope आप बहुत सारी चीज़ों को समझोगे। एंड ये थोड़ी सी पता न जाने क्यों बट मुझे ऐसा लग रहा है कि ये डेप्थ रीडिंग है, पता नहीं आपने वो गहराइयाँ समझी हैं कि नहीं है, बट ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए जानना कि सेल्फ लव सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, चाहे आप किसी भी रिश्ते में हो, चाहे आप जो भी कर रहे हो लाइफ में, सेल्फ लव करना नहीं भूलना। और आपको एक ही लाइफ मिली है, ठीक है, उससे पीछा नहीं छुड़ाना, उसे गले लगाना है।
है ना? क्यों कह रही आलिया भट्ट ए ज़िंदगी गले लगा ले, है ना? तो यही कह रहे हैं कि ए ज़िंदगी क्यों गले लगा ले, आप जाके ज़िंदगी को गले लगा लो। <laughs> मतलब कि अपनी लाइफ से प्यार करो, ठीक है, इस ज़िंदगी से प्यार करो कि मुझे एक ज़िंदगी मिली है और अपना ध्यान रखो, ठीक है। आप बहुत प्रीशियस हो, बहुत प्रीशियस हो, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। और आपकी अंदर की जो लाइट है ना, वो उससे ज़्यादा प्रीशियस है, ठीक है। उसको जो बाहर की नेगेटिविटी है, बाहर की कुछ भी चीज़ें हो रही है, उससे हार्म मत होने दो अपनी लाइट को। अपनी लाइट को है ना, वो इस तरह जलती रहनी चाहिए, ठीक है। ऐसे बुझने मत देना कभी, ठीक। तो ये थी आपकी reading pile one. I hope आप समझे होंगे चीज़ों को, ठीक है। अच्छी लगी हो या कोई भी आपको इसमें से अपने आंसर मिले हों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हाँ कुछ, कुछ मिला हमें इससे, मुझे बहुत अच्छा लगेगा जानकर, ठीक है। और subscribe नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you for watching. Hello pile two, जब आपने कार्ड चूज़ कर ही लिया है तो इससे तो हमें इतना पता चल रहा है कि फाइनेंशियली आप बहुत अच्छा करने वाले हो, फाइनेंस आपका अच्छा होने वाला है, कुछ ज़रूर तो अनएक्सपेक्टेड इनकम आपके पास आने वाली है। तो चलिए देखते हैं आपके कार्ड्स क्या बताते हैं। ये, अ, कार्ड मैंने पहले भी बताया कि मैंने शफल करके निकाला है, फिलहाल आपने इसे चूज़ किया है तो ज़रूर कुछ बढ़िया है, ठीक है। आइए देखते हैं। Pleasure, okay, my life is deliciously joyous. मैं इतना ही कहूँगी कि अपनी लाइफ को जितना हो सके इंजॉय करो, ठीक है। और आपको जो अच्छा लगता है करना, कि मुझे ये करके अच्छा लगता है, मतलब मैं अगर ये काम करूँ, जैसे कुछ लोगों को क्या होता है कलर्स बहुत अच्छे लगते हैं, ठीक है। अभी भी मुझे क्या होता है जब मैं, अ, वो जो, अ, मोम कलर होते हैं, स्केच पेन होते हैं, राइट, ये देखती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, ना जाने क्यों मुझे कलर्स बहुत अट्रैक्ट करते हैं। कलर जो रंग बिरंगे होते हैं वो मुझे, देखिए आप ये भी देख सकते हो उसमें कितने कलर्स हैं, मुझे कलर्स बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा। तो मैं वही चीज़ कोशिश करती हूँ वो चीज़ें लूँ जिसमें बहुत सारे कलर्स, लाइक इसमें भी आप देख सकते हैं काफ़ी कलर्स हैं, ये भी यहाँ मैंने बहुत सारे कलर्स रखे हुए हैं, ठीक है। मुझे कलर्स बहुत अट्रैक्ट करते हैं, मुझे ये चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं अपने लाइफ में वो चीज़ें करो, ठीक है। जैसे अगर मुझे, अ, कलर करना या फिर कुछ मैं लिख रही हूँ, या जब जैसे ही मेरा माइंड थोड़ा डिस्ट्रैक्ट होता है, करके पढ़ो बैठो, कुछ पढ़ने बैठो, बहुत अच्छा लगने लगता है, मन के तो और, और आगे पढ़ो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो। तो कभी भी जो भी अच्छा लग रहा है आपको करना कि ये मुझे अच्छा लगता है करना, वो करो जो आपको प्लेजर दे, कि ये करके मुझे थोड़ा सेटिस्फेक्शन फील होता है, मैंने ये कर लिया, आज मैंने अपना ये काम किया, ठीक है। अब आपके लिए मैं ये भी कहूँगी इससे भी खुशी मिलती है जब हम अपने छोटे-छोटे काम दिन के, एक दिन के जब हम अपने छोटे-छोटे काम कर लेते हैं कि आज मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, और हमने कर लिया, टिक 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 टिक, उससे जो खुशी मिलती है ना, रात को जो चैन की नींद आती है और सुबह जो एक्साइटमेंट होती है, फिर सुबह उठना है और अपना ये ये काम करना है। पता है जब आप कहो, याद जब, याद है जब आपको जैसे पिकनिक पे जाना होता था स्कूल की तरफ से, ठीक है, तो कैसा होता था कि जिस दिन जाना है, जिस जिस दिन जाना उससे एक रात पहले नींद नहीं आती, क्योंकि मुझे इस समय उठना है, पता है, और ये काम तो करना ही है, टिक, इसको तो सुबह उठ के करना ही है, टिक मैंने ये कर लिया, हाँ हाँ चिप्स रखने हैं, चिप्स के पैकेट रखने हैं, बैग लगाना है, ये करना है, वाटर, अरे शायद आप एक रात पहले ही लगा लो अपना बैग खुशी के मारे, ठीक है। तो उसके लिए एक एक्साइटमेंट होती है कि यार ये करना है, ये करना है, ये करना है। तो वही चीज़ है कि अगर आप अपना टू do भी बनाओगे कि आज मुझे क्या करना है या कल मुझे क्या क्या करना है, उसको बना लिया, एक डायरी में लिख लिया। सबसे पहले तो अपने लिए बहुत प्यारी सी क्यूट सी डायरी लो और पेन लो, ठीक है, और उसको ज़रूर अपने बेड के पास रखो, ये बहुत ज़रूरी है। या बेड के पास नहीं, थोड़ा सा दूर, लेकिन ऐसे तो कहा जाता है कि जब सोते समय ना बॉटल रखो ना फ़ोन रखो, अपने आसपास कुछ मत रखो, बट ये है कि एक, एक, एक प्यारी सी बहुत सुंदर सुंदर डायरीज आती हैं आजकल, तो एक अच्छी सी डायरी ले लो और एक पेन ले लो, वो रखो, ठीक है। अगर अफर्मेशंस लिखना है अफर्मेशंस लिखो, ठीक है। ग्रैटिट्यूड शो करना है ग्रैटिट्यूड शो करो, ठीक है। और अगर अपना टू do बनाना है टू do बनाओ। ये आपकी लाइफ में ना रंग भर देगा। ये जो कलर्स आप देख रहे हो ना यहाँ पर, वो कलर्स आपकी लाइफ में होंगे, ठीक है। तो ये ना आपकी लाइफ को थोड़ा ट्रैक लाएगा और ये एक प्लेजर देगा आपको। जब हमारे छोटी-छोटी जो होते हैं ना, पूरे हो जाते हैं कि ये, ये काम था पूरा हो गया, ये काम था पूरा हो गया, अच्छा फील होता है बहुत कि मैंने ये कर लिया, एक कॉन्फिडेंस आता है अंदर, ठीक है। दूसरा, मन कर रहा है बाहर जाके कॉफ़ी पीने का, जाओ बाहर बैठो, कॉफ़ी पियो, एंजॉय करो अपनी लाइफ। जो खाना अच्छा लगता है बाहर जाओ खाओ, ठीक है। तो जो करना अच्छा लग रहा है वो काम करिए, ठीक है। नहीं रहने दो अब कौन जाए, ये करते हो ना, या फिर अब कौन करे छोड़ो अब रहने दो, ये कहते ही जैसे आप कहते हो ये चीज़, आप कहीं ना कहीं वो प्लेजर ख़त्म कर देते हो अपने लाइफ का, ठीक है। दिल अभी भी, मन अभी भी बच्चे जैसा होना चाहिए कि मुझे ये करना है, मुझे ये चाहिए, मुझे वो करना है, ठीक है। और ना इसको एंजॉय करना चाहिए लाइफ को। Enthusiasm, I celebrate everything in my life and I live in limitless joy. यहाँ पे जॉय का कार्ड बहुत आ रहा है और शायद आप में से कुछ ऐसे लोग हैं जो शायद इंजॉय करना <laughs> भूल गए हैं अपने लाइफ में, खुश होना, सेलिब्रेट करना चीज़ों को, ठीक है। वो एनर्जी लेके आओ। अब जो चीज़ें मैंने पहले बताई है ये आपको बहुत एनर्जेटिक फील कराएगी इन दी मॉर्निंग। तो आप रेडी रहोगे कि मुझे आज क्या-क्या करना है, और ये तभी होगा जब आप खुश हो, आप प्लेजर फील कर रहे हो। जब आप अंदर से इंसान खुश होता है क्या उसको, आ, उसको काम करने की इच्छा और डबल नहीं हो जाती? तो खुद को खुश कैसे रखना है, अपनी ज़रूरतों का ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे स्किन केयर भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये बहुत अच्छा फील कराएगा आपको, आपको जो अच्छा लगता है वो करो, बहुत अच्छा लगता है खुद को खुश रखना, ठीक है। Delight, I delight in everything in my world again and divine joy fill me. तो मैं देख पा रही हूँ कि एक खुश जो एक एक खुशी होती है ना अंदर से आती है। पहली बात तो खुशी है जो अंदर से आती है। इंसान तो चाहे आ, कोई ऐसा सिचुएशन चल रहा है उसमें भी कभी कभी दुख के समय भी हंसी आ जाती है, ठीक है, वो आपके अंदर की खुशी है इस तरह इस वजह से आ रही है। और कभी कभी खुशी के पल में भी इंसान रो देता है, ठीक है। तो मैं इतना ही कहूँगी वहाँ यहाँ पर कि ये आप चूज़ करते हैं खुश रहना है, हंसना है, रोना है, क्या करना है उस सिचुएशन में। बट मैं इतना कहूँगी कि यहाँ पे आपकी लाइफ में joy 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 शायद इसकी कमी हो रही है तो शायद इस इस जगह पे आपको काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। इस जॉय को अट्रैक्ट करना है, खुश रहना है यहाँ पर। सबसे पहला यहाँ पे ये है कि अपनी लाइफ को एंजॉय करना है, ठीक है। अब वो कैसे करना है आप जानो, आपको क्या करना अच्छा लगता है वो चीज़ें करो, ठीक है। और लाइफ में ना हैप्पीनेस डालो, जॉय डालो, ठीक है। यहाँ ईश्वर भी मैं देख रही हूँ आपके आपकी लाइफ में प्लेजर लेकर आ रहे हैं, ठीक है। वो खुशियाँ, वो चीज़ें लेके आ रहे हैं जो आपको अच्छा लगता है, ठीक है। वो कुछ ऐसी चीज़ें आपकी लाइफ में होने वाली है जो आपको अंदर से खुश रखेंगी, ठीक। मैंने दोनों बातें बता दी है, एक तो ये चीज़ें होंगी, दूसरा खुद को हम कैसे खुश रख सकते हैं, और शायद इस जगह पे कुछ लोगों को वर्क करने की ज़रूरत है, तो वो भी मैंने बता दिया आपको, ठीक है। वॉकिंग अवे, किन्हीं चीज़ों से आपको दूर जाने की ज़रूरत है, ठीक है। जो चीज़ें सर्व नहीं करती, जो चीज़ पेनफुल है, जो चीज़ पेनफुल है उनसे दूर हो जाओ, ठीक है। जो चीज़ पेनफुल है उनसे दूर हो जाओ, उनसे कट ऑफ कर लो, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। नहीं तो इस इंसान को, ये जो वीडियो देख रहा है, इसको दर्द में रहने की आदत हो जाएगी, और दर्द में रहने की आदत हो जाएगी ना तो वो जब खुशी का सिचुएशन भी आएगा ना तो भी वो उस खुशी को महसूस नहीं कर पाएगा। कर पाएगा भी ना तो बहुत टेम्परेरी पीरियड, क्योंकि उसकी आदत हो गई है दुख में जीने की। क्यों दुख में जीना है, ठीक है। तो खुद खुद को दुख की आदत मत लगाओ। तो जो चीज़ें सर्व नहीं करती हैं वहाँ से निकल जाओ, ठीक है। यहाँ पे है पेशेंस। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे आया है पेशेंस, और I hope कि ये मैसेज शायद आप कनेक्ट कर जाओ, पता है, क्योंकि आपसे कहा जा रहा है कि पेशेंस रखो, वो चीज़ें मिलेंगी जो चाहते हो, ठीक है। पेशेंस रखो, कुछ है आपके लिए खास। कहते हैं ना, सबका समय आता है, सबका समय आता है, आपका भी समय आएगा, पेशेंस रखो, ठीक है। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहे हो किसी चीज़ की, या किसी चीज़ के पीछे बहुत भाग रहे हो, ठीक है। उस चक्कर में ज़िंदगी की जो हैप्पीनेस है, जो जॉय है, उसे भूल रहे हो। ज़िद है किसी चीज़ की या किसी चीज़ के पीछे भाग रहे हो, ठीक। तो उससे थोड़ा कह रहे हैं कि थोड़ा पेशेंस रखो, उस चीज़ को पाने के लिए भी थोड़ा पेशेंस रखो, मिलेगी, समय से मिलेगी, लेकिन उस चक्कर में अपनी जो ज़िंदगी की खुशियाँ हैं ना उसे सेक्रीफाइस मत करो। राउंड एंड राउंड, कोई चीज़ तो है जिस लूप में आप फंसे हुए हो, वो चीज़ बार बार हो रही है, बार बार हो रही है, बार बार हो रही है, लेकिन उसमें से आप निकल नहीं पा रहे हो, ठीक है। वो जो रास्ता है ना शायद वो नहीं दिख रहा है आपको। तो let's see next question, next card क्या है आपके लिए। Exchanging gift, and accelerated motion. कुछ ऐसा तो है जो कि शुरू हो गया है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है जो आपके अंदर भगवान ने दे रखा है ना टैलेंट या फिर जो भी स्किल वगैरह जो भी, आप उससे किसी की मदद कर सकते हो। कोई ऐसा काम जो आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छे से कर सकता हूँ, उस काम को देखो कि क्या कर सकते हो। दूसरा, दूसरों की मदद करना मुझे लग रहा है आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और शायद आपका आंसर जो मैंने कहा ना नहीं मिल रहा है वो उससे मिलना शुरू होगा, ठीक है। आपकी लाइफ में मैं देख रही हूँ कोई चीज़ तो है जिससे आप बाहर निकलोगे, शायद निकलना शुरू हो गया हो, मे बी पेनफुल हो सकता है वो चीज़ कि अभी तो निकल रहे हो उसमें से तो दर्द हो रहा है, बट आप उसमें से निकलना शुरू हो चुके हो, इतना समझ लो, ठीक है। ये भी मैं देख रही हूँ कि अब आपकी लाइफ में ये जो जॉय है ना वो आना शुरू हो चुका है, एक्सेलरेटेड मोशन में वो शुरू हो चुकी हैं चीज़ें, ठीक है, वो शुरू हो चुकी हैं। अब वो शायद अब आप, आप अपने लाइफ में ना अभी हो सकता है वो फ्लक्चुएशन फील करोगे, बहुत ज़्यादा खुश तो नहीं होगे या बहुत ज़्यादा दुखी भी हो, तो मैं देख पा रही हूँ ये जो पेन सह रहे हो ना उसमें से निकल रहे हो, वो बस एक प्रोसेस हो रहा है कि निकल रहे हो तो दर्द हो रहा है उसमें से, बट, बट आप उसमें से निकल रहे हो। और बहुत खुश भी मुझे ना जाने क्यों यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि नहीं हूँ अपने लाइफ में, कुछ तो ऐसा है जो परेशान कर रखा है, पर चीज़ें ये जो जॉय है ना वो आपके लाइफ में आएगा, वो मैंने बता दिया है आपको कैसे। और ये जो ये जो चीज़ें बार बार वापस से हो रही, वापस से हो रही, वापस से हो रही, देखिए मैं कहाँ क्या गलत कर रहा हूँ जो चीज़ें बार बार घूम घूम के मेरे पास आ रही हैं, वही चीज़ें क्यों रिपीट में हो रही हैं, मुझे बार बार पेन क्यों, बार बार पेन क्यों मिल रहा, कहाँ गल, गलती मुझसे कहाँ हो रही है, खुद को चेक करने की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। इमोशनल लॉस जो कि मैं देख पा रही हूँ, जो कि मैंने अभी जस्ट फील किया और मैंने बोला है कि ये चीज़ें हो रही हैं आपके साथ, ठीक है। पर मैं देख रही हूँ कि ज़रूर आपके लाइफ में जिन्होंने कार्ड चूज़ किया है, ये जो इमोशनल लॉस हुआ है ना, पेशेंस रखो, हील होगा, ठीक है। और उन चीज़ों से निकलो, बहुत ज़रूरी है। जो भी इमोशनल लॉस हुआ है, ठीक है, माना जब होता है तो दर्द होता है, उसमें से अब निकलने की कोशिश करो, उसमें से बाहर आने की कोशिश करो, ये आपके लिए अच्छा है। एक्सचेंजिंग गिफ्ट, दूसरों से बात करना, अपने दर्द के बारे में नहीं, नॉर्मल बात, ज़रूरी नहीं है सबसे दर्द गाएँ हम जाकर, ठीक है। बातें करना, मिलना जुलना, ठीक है, मदद करना, ये चीज़ें आपको हेल्प करेगी उन सब चीज़ों से निकलने में। इनहेरिटेंस, मैं देख पा रही हूँ कि आपके अंदर जैसे या तो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, बढ़ने वाली है, बट मुझे ऐसा भी लग रहा है जैसे कि ये आप महल देख रहे हो, ये गांव देख रहे हो, जैसे आप ऐसे कोई हो जिसके ऊपर महल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, और उसको अपना गांव भी संभालना है, मतलब वहाँ गद्दी पे बैठ के उसे सब संभालना है, ठीक है, तो वो अपने से पहले दूसरों की सोचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपके ऊपर थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी देख रही हूँ। ये हो सकता है कि आपकी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपके ऊपर, या तो मैं देख रही हूँ आपका बाई नेचर ऐसा है कि शायद आप उस तरीके के हो, हो सकता है मुझसे काफ़ी लोग लियोज हों, ठीक है, बट ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे हों जो गद्दी पे बैठते हैं, ठीक है, ऐसी इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपको यहाँ पे अपने लिए नहीं सोचना है सर, ठीक है। Self love is another thing, but अपने लिए हर समय नहीं सोचना है। कुछ ऐसा करो जो सबके हित का हो, ठीक है, जो सबके हित का, मतलब आपको अच्छा लग रहा है और सबको भी अच्छा लग रहा है, एक ऐसा, ऐसा कुछ काम, ऐसा कुछ काम मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ठीक है। दूसरा मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे कि आप पे शायद रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है, या फिर ना जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि आप पे ऐसा कुछ काम है कि, आ, आपको सबके बारे में सोचना ही पड़ेगा। मतलब लाइक एक जैसे एक राजा जो होता है, ठीक है, अगर उस पर भी बनाती है तब भी उसको अपनी प्रजा के बारे में सोचना ही पड़ता है। वो बाद में आता है, पहले प्रजा आती है उसके लिए, ठीक। तो ऐसी कुछ ऐसी मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके लिए देख रही हूँ। कुछ आपके अंदर रॉयल सा है, कुछ रॉयल है आपके अंदर, ठीक है, उसको पहचानो कि वो क्या है, ठीक है। खुद को भी नहीं खोना भाई, आप अपनी गद्दी पे बैठे हो तो रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, गद्दी ही नहीं रहेगी तो फिर क्या बात मतलब है, ठीक है। तो वो ये भी ज़रूरी है, सेल्फ लव गद्दी रहनी है, पर ये है कि अपनी चीज़ों से पहले भी दूसरों के बारे में भी सोचना है कि ऐसा है जिसमें सबका हित हो, ऐसा कुछ, ऐसा कोई डिसीजन जिसमें सबका हित हो। ये नहीं सिर्फ अपने बारे में सोचो, बाकी सब जो करोगे लोगों को पेन देके अगर आपको लग रहा है कि आपको हैप्पीनेस मिलेगी तो ऐसा कभी नहीं होगा। दूसरों को पेन देके अगर आपको हैप्पीनेस मिल रही है तो वो टेम्परेरी है, ठीक है। और कर्मा के बारे में तो आप जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे है फ्रेंडशिप। मैं देख रही हूँ कि आपकी किसी से बहुत अच्छी फ्रेंडशिप होने वाली है, ठीक है, और शायद आपके दोस्त आपके साथ खड़े हों जब आप किसी भी बुरी सिचुएशन में हो, ठीक है। ये भी मैं देख रही हूँ शायद उनके साथ टाइम स्पेंड करके जो जॉय आपकी लाइफ से मिसिंग हो रहा है वो आपकी लाइफ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं ये कहूँगी फ्रेंडशिप को थोड़ा सा इम्पोर्टेंस देना आपके लिए इस समय पर, जो समय अभी ये रीडिंग आप देख रहे हो वो ज़रूरी है, ठीक है। अगर फ्रेंडशिप को लेके कोई कन्फ्यूजन लेके आप आए थे यहाँ पर, तो फ्रेंडशिप अभी आपके लिए बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी हो सकती है। इस समय पे अपने दोस्त का साथ देना या दोस्त का आपके साथ होना ज़रूरी हो सकता है, ठीक है। दोस्त की मदद करना भी आपके लिए ज़रूरी होगा, ठीक है, इस समय पर। विजन, मैं यही कहूँगी कि थोड़ा सा ना लाइफ में क्या चाहिए उसे देखते हुए चलो। मैं देख रही हूँ कि जो भी आप सोच रहे हो ना मुझे लाइफ में ये करना है, यहाँ पे सन का कार्ड है, आप सक्सेसफुल ज़रूर होगे, उसको लेके आगे बढ़ो, ठीक है। लाइफ में जो नहीं चाहिए लाइक दुख दर्द <laughs> उस पर मत फोकस करो, उसके बारे में तो सोचना ही नहीं, जो चाहिए उस पर फोकस करना है। विजन, अपना विजन बनाओ। पहले शायद ही मैंने आपको बता दी कि डायरी लेके बैठो, पेन लेके बैठो, उसमें लिखो क्या चाहिए, गोल क्या है आपके, लिखो उसमें, ठीक है, और उस पर ही वर्क करो। जो नहीं चाहिए उस पर उसके बारे में सोचना ही नहीं है। जो चाहिए लाइफ पे एक वो क्या है, वो जॉय है, वो हैप्पीनेस है, बस उसके बारे में सोचो, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग Pile 2। अगर अच्छी लगी हो या कुछ सोल्यूशन मिला हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा जानकर। और subscribe my channel अगर अभी तक नहीं किया है। Thank you for watching. Hello pile 3, जिन्होंने ये कार्ड चूज़ किया है, न जाने मेरे पास वर्ड्स नहीं हैं जिन्होंने ये कार्ड चूज़ किया है, मैंने इसके लिए क्या बोलूँ।
बट शायद बहुत कम ऐसे होते हैं जो अगर बहुत अच्छे कार्ड्स आए हों और ये कार्ड आए हो तो इसको चुने। बट I hope जिन्होंने ये चूज़ किया है शायद वो इन चीज़ों से गुज़र रहे हैं, ठीक है, तब जाके उन्होंने ये कार्ड चूज़ किया। मैंने बोला भी था स्पेशली कि अगर आप ऐसे समय से गुज़र रहे हो तो शायद आप इसमें चुन सकते हो, क्योंकि इसमें शायद आपके आंसर हो सकते हैं, राइट। तो, तो चुना होगा, बट अगर इन, आपकी इंट्यूशन ने कहा है कि ये चुनो तो ज़रूर इसमें से कुछ ना कुछ आंसर ज़रूर निकलो। और कार्ड जैसा भी हो, अंदर का कहते हैं ना, बस ऊपर की पैकिंग मत देखो, ठीक है। तो ये वही वाला है कि ऊपर की पैकिंग मत देखो, आपके लिए ये कार्ड आया है, इसका मतलब इसके पीछे कोई ना कोई रीज़न ज़रूर है, ठीक है। आइए देखते हैं, सॉरी <laughs> इसको यहाँ रखना था। चलिए आइए देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स हैं। हम्म, पहला कार्ड ग्रैटिट्यूड, ठीक है। लाइफ में अगर सब कुछ डिस्टर्ब चल रहा है, जैसे कि कार्ड है, राइट, तो सबसे पहले क्या करना है, ग्रैटिट्यूड, शुक्रिया कहना है। और लाइफ में जो भी अच्छी चीज़ है, मेरे पास घर है उसके लिए शुक्रिया, मेरे पास फैमिली है उसके लिए शुक्रिया, अगर जॉब है तो मेरे पास जॉब है उसके लिए शुक्रिया, अगर पार्टनर है तो मेरे पास पार्टनर है उसके लिए शुक्रिया, शुक्रिया मेरे पास खाना है, शुक्रिया मेरे पास आसमान है, शुक्रिया मेरे पास धरती है, शुक्रिया मेरे पास मेरे भगवान, मेरे पास आप हैं, ठीक है। जो चीज़ भी है, शुक्रिया मेरी साँसें चल रही हैं, शुक्रिया मेरा दिल धड़क रहा है, ठीक है, उसके लिए शुक्रिया कहना बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक। तो पहले तो इस, इस, इसमें आना है आपको, इस एनर्जी में। ये ग्रैटिट्यूड लिख के ये एनर्जी क्यों है, क्योंकि ये देते ही आपकी एनर्जी ऐसी हो जाएगी, ठीक है। और मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे पास आप जैसे व्यूअर्स हैं, <laughs> ठीक है, जिन्होंने ये कार्ड आते हुए भी ये कार्ड चूज़ किया। बहुत लोग नहीं करते हैं, ठीक है। कौन चाहता है नेगेटिविटी अपने लाइफ में, पर देखिए आपका आंसर यहाँ से मिलना ही शुरू हो गया आपके पहले कार्ड से कि क्या करना है। अगर इस, इस, इस सिचुएशन से दूर जाना है तो सबसे पहला स्टेप आपके लिए ये है। और आपके लिए स्टेप आया, ये कार्ड आया नहीं है, ये आपके लिए पहला स्टेप आया कि क्या करना है। देख लीजिए, फेथ, दूसरा स्टेप एक विश्वास, my, my life is divinely guided, पता होना चाहिए, एक, एक विश्वास होना बहुत ज़रूरी। पहले तो ग्रैटिट्यूड कि हमने दे दिया, शुक्रिया कह दिया ईश्वर को सब चीज़ के लिए, विश्वास। अब शुक्रिया कह रहे हो उनको, इसका मतलब वो है, है ना। जब वो है तो उन पे विश्वास भी तो होना चाहिए कि वो सब देख रहे हैं, वो सब संभाल रहे हैं। अगर मेरे साथ कुछ बुरा भी हो रहा है ना, अगर कोई मेरे साथ बुरा कर रहा है ना, कर्मा is there, ठीक है, वो कर्मा वो देख रहा है, वो सारा हिसाब कर रहा है, ठीक है। तो आपको इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। आपको अपना कर्मा देखना है। हम्म, कुछ बुरा हो रहा है, विश्वास रखो। जब कहते हैं ना, रोज़ क्यों सूरज निकलता है, है ना? क्यों क्यों रोज़ सूरज निकलता है? वो सूरज रोज़ निकलना वो एक एक आपके लिए सिंबल है कि रोज़ एक नई सुबह होती है, ठीक है? तो जब ज़िंदगी में रात आती है तो सुबह भी आती है, ये पता होना चाहिए। सिर्फ रात को मत देखो कि बहुत डार्कनेस है मेरी ज़िंदगी में, वो सुबह भी आती है और वो बहुत खूबसूरत होती है। क्या सुबह कभी देखी है कितनी सुंदर होती है? बहुत सुंदर होती है। रात में जितना अंधेरे से डर लगता है ना, सुबह उतनी ही उजली होती है, उतनी ही सुंदर होती है। देखा रात में कैसे भेड़िए कुत्ते भौंकते हैं, भेड़िए भेड़ियों की आवाज़ कैसी होती है, लेकिन जब सुबह होती है तो कैसे चिड़िया चहचहाती है, है ना? वो कितना सुंदर होता है, वो वो आवाज़ कितनी सुंदर होती है। तो ये चीज़ें देखनी है आपको। और सुबह होती है, सबकी लाइफ में सुबह होती है, उस सुबह को देखने की ज़रूरत है, ठीक है? उसका इंतज़ार करो, उसके लिए विश्वास रखो कि सुबह होगी, विश्वास रहेगा तो सुबह होगी, ठीक है? Action, action. I step into my glorious future with determination and power. मैं यही कहूँगी कि एक्शन लेना मत छोड़ो, ठीक है? यहाँ ऐसा लग रहा है किसी ने होप ही छोड़ दी, किसी ने गिव अप कर दिया है। गिव अप नहीं करना है, होप नहीं छोड़नी है, विश्वास रखना है, आगे बढ़ना है और ग्रैटिट्यूड तो आपको डेफिनेटली देना है। Pile 2 में मैंने यही समझाया है कि वो एक डायरी ले लो, बहुत सुंदर सुंदर डायरीज आती है, मुझे तो बहुत अट्रैक्टिव लगती है, कलर्स मुझे अच्छे लगते हैं, तो मुझे डायरीज़ में भी जो सुंदर सुंदर कलर्स यूज़ होते हैं मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत सुंदर सुंदर डायरीज आती है। वो डायरीज़ लेना, एक पेन ले लो, चाहे कलर पेन ले लो, ठीक है, हर तरह के पेन आते हैं, हर कलर के आते हैं, लो, ग्रैटिट्यूड लिखो, हर कलर से लिखो, हर कलर से वही चीज़ को, या फिर हर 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 एक thanks को अलग-अलग कलर से लिखो अपनी डायरी में, ठीक है। इसमें भी मज़ा है, इसमें भी प्लेजर है, इसमें भी बहुत इंजॉय करोगे आप, और ये ना ये चीज़ आपको बहुत अच्छा फील कराएगा, बात मान, ठीक है। आइए देखते हैं यहाँ पे इन डिसीजन, शायद आपको बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ेगा। <laughs> लाइफ के छोटे डिसीजन भी बहुत बड़े होते हैं, क्योंकि बहुत डिपेंड करता है कि हम क्या, अ, क्या फ़ैसला लेंगे, और उसका फ़ैसला अभी प्रेजेंट का फ़ैसला हमारे फ्यूचर को डिसाइड करता है। तो हो सकता है दो रास्ते हैं आपके पास, मुझे क्या करना है, ठीक है। तो पहले तो शुक्रिया करो, विश्वास के साथ आगे बढ़ना, ठीक है, ग्रैटिट्यूड दो। और मैं इतना कहूँगी जब भी डिसीजन लेना आप बैड मूड में हो, पहले तो अपना मूड अच्छा करो। मूड अच्छा करने के दो तीन दिन ग्रैटिट्यूड दो, उसके बाद फैसला लो। बुरे मूड के साथ कोई अच्छा डिसीजन नहीं ले सकता। पहले खुद को तीन दिन का तो समय दो, ग्रैटिट्यूड दो, रोज़ दो, ठीक है। रोज़ सुबह उठो, सुबह जैसे ही हो रही है उस सुबह के लिए शुक्रिया कहो, ठीक है, वो उसके लिए thank you कहो, जैसे कि मैंने बताया ही है आपको, राइट। तो शुक्रिया कहो, उसके बाद तीन दिन का तो समय लो, तीन दिन बाद मूड अच्छा हो जाता है, मैं सही बता रही हूँ। <laughs> अगर मूड ऑफ हुआ है तो तीन दिन बाद ही डिसीजन लेना, तुरंत मत लेना, ठीक है। गुस्से में या परेशान होकर डिसीजन हमेशा गलत होते हैं, तो तीन दिन रुक जाना, ग्रैटिट्यूड देना और उसके बाद अपना अपना हाल देखना दिमाग का, और फिर आप बहुत अच्छा डिसीजन लोगे, ठीक है।
जल्दबाजी मत करना, हो सकता है आपको बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ जाए, ठीक है। एंजल ऑफ लव, मैं यहाँ देख रही हूँ वो जो प्यार है ना, देखो फेथ के नीचे आया है, फेथ के नीचे, ठीक है। अगर विश्वास रखोगे ना वो प्यार ऊपर वाले की तरफ से ज़रूर आएगा। मैं देख रही हूँ वो प्यार उस वो प्यार ऊपर वाले की तरफ से ज़रूर आएगा। अब देखो यहाँ पे ग्रैटिट्यूड के नीचे इनडिसीजन रखा है मैंने, मैंने पहले कहा आपको कि जब ग्रैटिट्यूड दोगे उसके तीन दिन बाद ही डिसीजन लेना, ठीक है। और तीन दिन बाद तक आपका मेंटल स्थिति काफ़ी अच्छी हो जाएगी अगर आप ये करते हो फॉलो तो। दूसरा फेथ के नीचे एंजल ऑफ लव आए, विश्वास रखोगे तो वो प्यार आएगा, वो प्यार मिलेगा ईश्वर की तरफ से जो नहीं मिला ना, कहोगे भगवान लगता है ही नहीं या मेरी सुनते ही नहीं है, मेरे साथ तो कुछ अच्छा ही नहीं हो रहा। क्यों नहीं होगा? एक बार विश्वास तो करो उन पर, होगा क्यों नहीं। अगर परेशान हो गए इसका मतलब विश्वास नहीं कर रहे हो, ठीक है। विश्वास एक बार कर लिया तो परेशान नहीं होगे, ठीक है। आइए देखते हैं यहाँ पर द फेथ. क्या होता है ना, कभी-कभी कुछ चीज़ें डेस्टिनी में लिखी होती है और वही होती है। और यहाँ पे आपके लाइफ में कुछ चीज़ें लिखी हुई है जिन्हें हम नहीं बदल सकते, जिन्हें हम नहीं बदल सकते। कभी-कभी कहते हैं ना हम इसे बदल नहीं पा रहे, हम कोशिश करें लेकिन बदल नहीं पा रहे, क्योंकि भगवान ने यही लिखा है आपके लिए और शायद ये सबसे बेस्ट है आपके लिए, लेकिन वो अभी आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि आप बिगर पिक्चर नहीं देखते हो उस चीज़ की, ठीक है। आपको उसका एंड नहीं पता है क्या होगा, लेकिन ईश्वर जानता है उसका एंड क्या होगा। इस वजह से वो आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें लिखी हो वो सबसे बेस्ट होगी, ठीक। तो यहाँ पे डेस्टिनी में कुछ चीज़ें लिखी हैं, शायद अभी आप रेजिस्ट करो नहीं मुझे नहीं चाहिए नहीं चाहिए, लेकिन वो दे रहे हैं नहीं यही होगा यही होगा यही होगा। <laughs> तो वो जो होगा वो इसलिए हो रहा है क्योंकि वो ज़रूरी है और सबसे अच्छा है आपके लिए, इससे अच्छा नहीं हो सकता। और जब आप इसकी कदर नहीं कर सकते जो उन्होंने दिया है, तब फिर आपको क्या ही दे वो, वो क्या दे वो भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैं अब क्या दूँ उसको, ठीक है। जो सबसे अच्छा दिया वो तो उसे पसंद नहीं आ रहा, वो इसे चाहिए नहीं। फ्लेक्सिबल चीज़ें देखो, मैंने पहले भी कहा आपके मुताबिक नहीं होगी, चीज़ें ऐसी होंगी जो शायद आपकी डेस्टिनी में तो लिखी हो शायद, बट पर आपको आपके फेवर में ना हो, आपको वो नहीं पसंद आ रही, आप तो कुछ और चाहते थे, मिल कुछ और रहा है, पर थोड़ा फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, क्योंकि जो हो रहा है, कहते हैं ना जो होता है अच्छे के लिए होता है। ये क्यों बोला जाता है जो होता है अच्छे के लिए होता है, ठीक है। और ये पता नहीं कब से आ रहा है ये लाइन, ये कब से, ये स्टेटमेंट कब से चली आ रही कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, क्योंकि ये सच है, ये ट्रुथ है कि जो होता है वो अच्छे के लिए ही होता है। आइए देखते हैं यहाँ पे, oh my god, the fate, destiny, okay. तो यहाँ पे हमने the fate, destiny and the destiny खुद आ ही चुकी है। तो मैं यहाँ कहूँगी कि कुछ चीज़ें डेस्टिनी में लिखी हुई हैं वो होंगी, ठीक है, वो चीज़ें होंगी।
और उसके लिए मैं यही कहूँगी कि गो विद the flow और भगवान पे विश्वास करो। उन्होंने आपकी किस्मत में कुछ लिखा है तो क्या ख़राब लिखा होगा कि इसको, इसके साथ ऐसा हो जाए कि उनकी दुश्मनी है आपसे? हम्म? नहीं, दुश्मनी नहीं है, वो भी आपसे उतना ही प्यार करते हैं, अपने सब बच्चों से वो उतना ही प्यार करते हैं। तो उन्होंने जो आपके लिए लिखा है वो बहुत ही अच्छा, वो सबसे बेस्ट है। गो विद द फ्लो रहो, ठीक है, गो विद द फ्लो रहो, मैं यही कहूँगी बस आपसे, ठीक है। और जो चीज़ें बदल सकती हैं, आप लग, आपको लगता है मैं ये बदल सकता हूँ, अपना मूड बदल सकता हूँ, ग्रैटिट्यूड दे के मैं अपना मूड बदल सकता हूँ, ये तो आप कर सकते हो, वो करो, ठीक है। तो अपना मूड बदलना आपके हाथ में है, लेकिन जो आपके हाथ में नहीं है, जो डेस्टिनी में लिखी हुई है वो होगी, ठीक है। Choose wisely, oh my God, जिस तरह के आपके कार्ड आए हैं ना, एक तो डेस्टिनी में कुछ लिखा हुआ है, आपसे कह रहे हैं फ्लेक्सिबल हो, और शायद आपको कुछ खास चूज़ करने को कह रहे हैं। अब आपके ऊपर है कि क्या करना है, क्या चाहिए, क्या चूज़ करना चाहिए। इन डिसीजन भी आ गया चूज़ वाइजली। अभी जो चूज़ करोगे वो आपका फ्यूचर बताएगा, ठीक है, बनाएगा, सॉरी, ठीक है। तो चूज़ अच्छे से करो, और शायद कोई चीज़ आप रेजिस्ट कर रहे हो, मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, पेन मिल रहा है, ठीक है, उसको एक्सेप्ट कर लोगे ना, वो पेन उसी समय ख़त्म हो जाएगा, वो पेन उसी समय ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं आपके और कार्ड्स क्या है। Authority, nice card, convention, okay, discrimination. मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आप इसके हकदार हो कि आपके हाथ में कुछ अथॉरिटी, कुछ बड़ा करोगे लाइफ में, कुछ बहुत बड़ा करोगे, ठीक है। और शायद आप ये भी चाहते हो, आप खुद भी यही चाहते हो, और शायद आपकी ज़िंदगी में ये है अथॉरिटी। बट मैं इतना कहूँगी, जब फ्लेक्सिबल होगे, गो विद द फ्लो रहोगे, तब ये अथॉरिटी आपके अंदर आएगी, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ महल जैसा घर है, लेकिन वो बच्चा रिस्ट्रिक्शन में है, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड है, उसके ऊपर खूब रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई है, ठीक है। बस उस रिस्ट्रिक्शन में भी अगर आपके ऊपर बहुत सारी पाबंदियाँ लगी हैं, लेकिन उसमें भी आप खुद को खुश कैसे रख सकते हो, ठीक है। रिस्ट्रिक्शंस लगी है, ज़रूरी अगर आपको कह दिया गया आप इस रूम से बाहर नहीं आ सकता, आपको उस रूम में बंद कर दिया, ठीक है, तो आप खुद को खुश कैसे रखोगे? उस रूम में कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपका मन लगा सकती हैं, ठीक है। अगर आपको एक डिब्बे में भी, एक डिब्बा भी दे दिया जाए ना, एक डिब्बा, उसमें हम कैसे मन लगा सकते हैं, ठीक है। आपको आपका दायरा कम कर दिया गया है, ठीक है, पर आपकी उम्मीदें, जो आपका फेथ है कि विश्वास है कि ये जो दायरा है ना, मैं बढ़ा दूंगा खुद, या तो मैं बढ़ा दूंगा, ठीक है, कुछ ऐसा करूंगा कि ये चीज़ें बढ़ जाएंगी, रिस्ट्रिक्शंस हट जाएंगे, या तो ठीक है, जो जिस लिए रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं, ठीक है, वो उनके, उन जो जिन्होंने लगाए हैं उनकी, उनकी डिमांड पूरी करो, वो रिस्ट्रिक्शन हटा देंगे, ठीक है। तो वो रिस्ट्रिक्शन आप खुद हटा सकते हो, ठीक। और बहुत सारी चीज़ें हैं, हम कैसे खुद को खुश रख सकते हैं, ठीक है। बाहर वाले आपका दायरा कम कर सकते हैं, लेकिन अंदर से आपका दायरा और बढ़ सकता है। पूछो कैसे? जब वो आपको इतनी कम जगह दे रहे हैं तो वो आप उतनी जगह तो एक्सप्लोर कर रहे हो, खुद के अंदर एक्सप्लोर करना शुरू कर दो, ठीक है। जब खुद को जानना शुरू करोगे, मेडिटेट करोगे, खुद को जानने लगोगे, ठीक है, तो आपको और अच्छा लगेगा। आपको लगेगा ये दुनिया तो कुछ भी नहीं है, इससे बड़ी दुनिया तो मेरे अंदर है, ठीक है। तो वो जानना, एक्सप्लोर करना शुरू करो, ठीक है। डिस्क्रिमिनेशन ये आप पे डिपेंड करता है आपको क्या चाहिए, ये बटरफ्लाइज चाहिए या बार्किंग डॉग, ठीक है। ये जो ऐसे लोग हैं थोड़े चूज़ी लोग हैं। अब मुझे जिस तरह कार्ड भी आया ना, चूज़ वाइजली इन डिसीजन, आप ना बहुत चूज़ी लोग हो, बहुत ज़्यादा आपको बहुत चीज़ें पसंद नहीं आती, थोड़ा चूज़ी हो कि मुझे ऐसा ही कुछ चाहिए या वैसा कुछ चाहिए, ऐसा कुछ, इसलिए थोड़ा रेजिस्टेंस में रहते हो और थोड़ा सा प्रॉब्लम आपके साथ रह हो जाती है कभी-कभी। बट मैं यही कहूँगी कि आपको क्या चाहिए, हैप्पीनेस, फ्रीडम। अगर आपको लग रहा है कि ये चार दीवारी आपको कैद कर सकती है तो ऐसा नहीं है। आपकी इमेजि-, आपकी इमेजिनेशन बहुत बड़ी है और आपकी इमेजिने-, इमेजिनेशन यूनिवर्स से कनेक्टेड है, ठीक है। आप यूनिवर्स से बातें करोगे, यूनिवर्स से कनेक्ट होगे, इमेजिन करोगे, बहुत जल्दी उन चार दीवारी से बाहर आ जाओगे, ठीक है। अपना इमेजिनेशन को चलाओ, अपनी इमेजिनेशन से काम लो। बहुत सारी ताकतें आपको मिली है लेकिन उसका अंदाज़ा नहीं है क्योंकि उससे काम नहीं लेते ना। हमें ये सिखाया गया है कि हम कैसे अपनी पावर्स का यूज़ कर सकते हैं। हमारी क्रिएटिविटी, हमारी इमेजिनेशन, ठीक है, हमारा कम्युनिकेशन, ये सब हमारी पावर है, ठीक है। और हमारा दिल सबसे बड़ा हथियार है हमारा, सबसे बड़ी पावर यही है। दिल से हर चीज़ जीती जा सकती है, हर चीज़ की जा सकती है, ठीक है। और ईश्वर ने आपको ये चॉइस दिया है कि आप खुश रह सकते हो, दुख खुश दो एक सिचुएशन में डाल दिया, आप बताओ इसमें आप खुश खुशी से इसको डील करना है या दुख होके डील करना है। दुख होके डील करोगे कोई आंसर नहीं करेगा। आप एक दिन रोते हो, दो दिन रोते हो, तीन दिन रोते हो, उसके बाद आँसू पोंछते हो, उसके बाद जब लड़ सामना करना शुरू करते हो तब उसमें से निकल जाते हो। लेकिन जब दो तीन दिन आप ऑलरेडी रो के वेस्ट कर लेते हो, इससे अच्छा है कि पहले हंस के ही सामना करो भाई, वो तो होगा ही होगा, वो तो होगा ही होगा। हाँ, कभी-कभी होता है रो लो तो थोड़ा सा क्लियर, क्लैरिटी मिलती है, उस समय क्लियर नहीं होता, बहुत सारे थॉट्स के बादल छाए होते हैं माइंड में, नहीं समझ में आता कैसे जाए क्या करे, राइट। तो मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे चार दीवारी में कैद किया जा सकता है, ऐसा नहीं है। आपकी इमेजिनेशन बहुत बड़ी है, आपकी लाइफ में आपके अंदर जो इनर वर्ल्ड, इनर वर्ल्ड है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। और आप उससे कुछ भी क्रिएट कर सकते हो। यूनिवर्स के साथ कनेक्ट होकर आप खुद को इस चार दीवारी से बाहर निकाल सकते हो, इतनी पावर है आपके अंदर। बस वही है कि कैसे मुझे अपने पावर्स को यूज़ करना है और अपने ईश्वर के साथ कनेक्ट होगे तो सब कर पाओगे। और मुझे अभी फिफ्टीन फिफ्टीन दिखा है, मैं आपको बता रही हूँ, तो प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा कि इसका क्या मतलब है आपके लिए, ठीक है। ज़रूर चेक करिएगा फिफ्टीन फिफ्टीन आपसे क्या कहना चाहता है। तो ये थी आपकी रीडिंग Pile 3। अगर आपको आंसर्स मिले हों आपके, ठीक है, ये मैसेज अच्छे लगे हों तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, जो मुझे जान के अच्छा लगेगा कि आपको इसमें से कुछ मिला, आप कुछ लेके जा रहे हो, ठीक है। दूसरा, मैं यहाँ पे, अ, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thank you for watching.